माराठा अरक्षन को लेकर हमने देखा कि वीरद दको द्वाविपक्ष द्वारा जो है अभी नाराजगी जताई गई है क्या बता होगे माराठा अरक्षन का विशे और सभी समाज का अरक्षन का विशे माराष्टा में बहुत दिनों से चलता आ रहा है जरांगे पाटिल ने जो अरक्षन का अंदोलन छोड़ा था छेड़ा है इसलिए जो सरकार ने उनको आश्वासन दिया था और 24 तारीक की जो डेट उनने एक तैय की थी उसके बारे में सरकार की और से कुछ ठोस परिया या उपाय दिया है नहीं गया आज के मुख्यमंतरी महोदे के भाषन के दौरान कुछ भी समाज के लिए कुछ ठोस का कारवाई वो करेंगे या आरक्षन कैसे देंगे कब तक देंगे ऐसा कुछ हमें जो अपेक्षित था वो नहीं दिया गया और इसी कारण ने हमें सबाता किया है अगर आगली भूमी का विपक्ष की क्या होगी मराठार अरक्षन को लेकर अभी ये सरकार के उपर है कि मराठार अरक्षन दिना विपक्ष न अपनी भूमी का तैय किये कॉंग्रेस पार्टी ने खास करके हमारे नेते राहूल रांदी ने भी कहा है कि देश भर में सभी जातियों का जन्न गन्ना होनी चीए और उसी तरीके से आगे की विवस्ता आने वाले समय में उसको सुधारने के लिए ये किंद्र सरकार हो हर राज़ी की सरकार हो उसको मिलके ये सुजालत करना चाहिए दन्यवाद सरकार ने आज मरतारक्षन को लेकर निर्णे देना चाहिए था वो निर्णे नहीं दिया है इसलिए आज विपक्ष द्वारा सभातयाक किया गया है क्या मैरा परसन अजित कोवर के साथ में खशेतीजादेश मुग बीसीन नियूज नाग पोर